नमस्कार साथियों, GOURAV GYAN DHARA में आपका स्वागत है। वाद्य यंत्र की अपनी क्लास चल रही थी और इसी क्लास को आगे बढ़ाते हैं। आज वाद्य यंत्र का दूसरा पार्ट अपन पढ़ने जा रहे हैं और कल वाली क्लास भी वाद्य यंत्र की अपनी धमाकेदार तरीके से शुरू हुई और काफी सारा मतलब अच्छा कंटेंट आप लोगों को देने की कोशिश की। और वाद्य यंत्रों की जो ट्रिक है ना, वो वाद्य यंत्रों की लास्ट क्लास में दूंगा। जब इसका अंतिम पार्ट आएगा ना, उस क्लास में आप लोगों को चारों प्रकार के वाद्य यंत्र की मैं ट्रिक बता दूंगा कि हाँ भैया ऐसे याद करो इसको ट्रिक से। वैसे कल की क्लास नहीं देखी तो देख लेना, क्योंकि जिस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है वो याद करने का तरीका बताया। भैया तत्व वाद्य यंत्र किसे कहते हैं, उसमें कौन कौन से जाएंगे, सुषिर वाद्य यंत्र किसे कहते हैं, अवनद्ध वाद्य यंत्र किसे कहते हैं, गण वाद्य यंत्र कौन से होते हैं, तो उनको किस तरीके से याद रखना है वो चीज कि हाँ हम कैसे समझे कि मुंह से बजाने वाले कौन से होंगे, ठीक है, तारों का प्रयोग होगा वो कौन से होंगे, तो वो कल पैटर्न मैंने बता दिया है कल की क्लास में याद करने का। तो जो विद्यार्थी कल की क्लास नहीं देखे हैं वो देख लेना, ठीक है। और थोड़ा सा एक्टिव रहो और जो है पीडीएफ वगैरह आजकल टेलीग्राम पे आपको नहीं दी जा रही है, उसके पीछे कारण है पीडीएफ से जो है विद्यार्थियों में उदासीनता आ रही है और कई सारे मतलब सिर्फ कि हाँ पीडीएफ के पीडीएफ देख लेंगे, तो पीडीएफ सिर्फ देख लेने वाली बात नहीं है। हम यहाँ दिन रात मेहनत करके और बहुत मेहनत से क्लास देते हैं, तो आप क्लास के माध्यम से पढ़े और जो पढ़ने वाले हैं उनको पीडीएफ की आवश्यकता है ही नहीं, क्योंकि मैं पर्याप्त समय देता हूं स्क्रीनशॉट लेने का। तो स्क्रीनशॉट लेके नोट्स बनाए, क्लास देख के नोट्स बनाए। पीडीएफ टेलीग्राम पे अभी नहीं दी जा रही है और आगे भी नहीं देने का ही विचार है, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स के भी फीडबैक आए कि सर पीडीएफ मत दो, ठीक है। और तो हमारी जो टीम मेंबर्स हैं उनमें भी कि सर पीडीएफ मत दो। अब कई जने के सर हमारे ऐसा है, ऐसे कारण है, वैसे कारण है, हमें बच्चे वाले हैं वो हम पीडीएफ से नोट्स बना लेते हैं। तो भैया बच्चे वाले हैं तो आप वीडियो को पॉज करके वीडियो देखकर समझ के नोट्स बनाओ। हमें चाहिए सिलेक्शन, आप पढ़ोगे तभी सिलेक्शन होगा। कई सारी चीजें समझाई जाती हैं क्लास में कि हाँ ये ऐसे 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 याद रखो, ऐसे याद रखो। पीडीएफ यानी कि सिर्फ मैटर, सिर्फ कंटेंट, दुनिया भर का कंटेंट इंटरनेट पे, वेबसाइट्स पे, सभी जगह भरा पड़ा है। तो वहां से पीडीएफ के पीडीएफ के मतलब आपको पूरे के पूरे जो है झोले भर जाएंगे पीडीएफ के। तो सिर्फ पीडीएफ के भरोसे नहीं रहना है। जो सीरियस स्टूडेंट है वही जुड़े हमसे, जो सीरियस स्टूडेंट नहीं है कि हम तो सिर्फ पीडीएफ के लिए जुड़े थे तो भले आज ही रवाने हो जाओ, मैं पाछा ही कौन बुलावा, ठीक है, क्योंकि मान चाहिए सिर्फ सीरियस स्टूडेंट वही सिलेक्शन दे, ठीक है। तो सीरियस स्टूडेंट जुड़े और आनंद लें, क्योंकि ये आपके सिलेक्शन के आधार बनेगी ये क्लासेस, ठीक है। करें शुरुआत। तो वाद्य यंत्र का दूसरा पार्ट अपन पढ़ने जा रहे हैं और बढ़िया तरीके से इसको करते हैं शुरू। देखो कल पढ़े अपन ने कौन से तत्व वाद्य यंत्र, कल कौन से पढ़े हैं, कल पढ़े हैं कल कौन से पढ़े थे? तत्वाद्य यंत्र। और तत्व में ही मैंने आप लोगों को बताया कि त यानी कि तारों का प्रयोग जिसके अंदर किया जाता है। अब तार किस पे होंगे? या तो लकड़ी पे होंगे या धातु पे होंगे। तो तार कुल मिला के उसके अंदर होंगे वही तत्वाद्य यंत्र है। तार नहीं है तो वो तत्वाद्य यंत्र नहीं है, ठीक है। तार है तभी वो तत्वाद्य यंत्र है। अब आज जो अपन पढ़ने जा रहे हैं उसे कहा जाता है सुषिर वाद्य यंत्र, यानी कि स्वर या फूंक, ठीक है। अब स्वर कहां से निकलेगा? अपने मुंह में से निकलता है, हवा, ठीक है, वायु, इसका प्रयोग होता है। तो यानी फूंक, फूंक मारकर जो बजाए जाते हैं वो आप लोगों के आ जाएंगे सुषिर वाद्य यंत्र में। सुषिर बोलते हो ना तब भी देखो हवा बहुत निकलती है मुंह से, तो आपको वैसे ही याद हो जाएगा कि स्वर जो है वो सुषिर वाद्य यंत्र के अंदर आएगा और फूंक से जो है बजेगा, क्योंकि स्वर कहां से निकलता है? मुंह से। तो इसका प्रयोग कैसे होगा इसमें आपको याद रखना है, मुंह का प्रयोग इसमें स्पेशली होगा, ठीक है। इस श्रेणी में वे वाद्य यंत्र शामिल होंगे जो फूंक से बजाए जाते हैं, जैसे शंख बजा दिया, सहनाई बजा दी, पुंगी बजा दी, ठीक है, ये सारी चीजें हैं ये। अब अपन क्या, हम बोलचाल की भाषा में मजाक में ले लेते हैं, इसकी पुंगी बजा देंगे, यानी कि उसको जो है हालत उसकी खराब कर देंगे। और पुंगी एक वाद्य यंत्र है, ठीक है, बीन, पुंगी, ये सारे जो है वाद्य यंत्र है। अपन क्या मजाक में ले लेते हैं कई सारी चीजें, और मजाक में भी अपन तब लेते हैं जब कहीं ना कहीं वो वाद्य यंत्र है, तभी तो बजाने की बात आती है, ठीक है। तो बजाया किसे जाता है? वाद्य यंत्रों को, ठीक है। आइए सबसे पहला पढ़ते हैं मशक वाद्य यंत्र। देखो इसका चित्र देखो, यदि आप देखोगे तो इसमें ऐसा लगेगा कि बड़ा मजा आएगा जब बैठेंगे तीन यार आप में और बैग पाइपर। तो उसमें जो बैग पाइपर होता है ना, गले में झोला लटकाया हुआ, वो बैग पाइपर जैसा ये वाद्य यंत्र है, इसको बोला जाता है मशक, ठीक है। कैसा है? बैग पाइपर जैसा वाद्य यंत्र है, इसको क्या बोला जाता है? मशक। ये भी जो है इसमें हवा भर जाती है फूक मार मार के, और फिर जैसे हवा निकलती है वैसे इसको बजाया जाता है। तो ये अलवर, भरतपुर, सवाई माधोपुर, जयपुर, यानी कि अलवर है तो खैरथल तिजारा वगैरह क्षेत्र आ गया, भरतपुर है तो डीग वाला आ गया, सवाई माधोपुर है तो गंगापुर सिटी वाला क्षेत्र आ गया, ठीक है। जयपुर है तो कोटपुतली बहरोड वाला क्षेत्र भी आएगा, दूदू वाला आ गया, यानी कि इनके आसपास का एरिया लेकर चलना है अपन को, ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे कुछ क्षेत्रों में नाथ या जोगी जिन्हें कहा जाता है उनके द्वारा ये बजाया जाता है। मशक वाद्य यंत्र आधुनिक बीन जो बेड साज, यानी कि वही बैग पाइपर। और एक बार तो प्रश्न बना था इसी नाम से, किस नाम से बना था कि बैग पाइपर जैसा कौन सा, किस नाम से बना था? बैग पाइपर जैसा वाद्य यंत्र कौन सा, इसी शब्द से प्रश्न बन गया एक बार। तो ये मशक आपको ध्यान रखना ही रखना है, ठीक है। इससे मिलता है और इसको हवा भरकर दबाकर बजाते हैं, यानी हवा भर देते हैं अंदर पूरा जो है हवा भर जाती, चमड़े से बना हुआ होता है ये, और फिर हवा निकलती है उसके हिसाब से बजता है। तो ये हवा वाले वाद्य यंत्र है, ये सुषिर वाद्य यंत्र है, तो ये ऐसे याद रखना है। फिर देखो शंख, अब इसको शंख, शंखद भी कहा जाता है। और शंख जो है ना भैया, मेरे को यहां से बताने की आवश्यकता नहीं कि शंख क्या होता है।
हम सभी भली भांति जानते हैं, मंदिरों में पूजा में काम में लिए जाते हैं, शंखनाद किया जाता है, युद्ध से पहले भी शंखनाद किया जाता था, ठीक है, और सबके अलग अलग शंख हुआ करते थे। महाभारत के समय आप देखोगे तो सबके अलग अलग शंख होते थे और अलग अलग शंखों के नाम होते थे और उनकी आवाज से पहचाना जाता था कि फलाना शंख कौन बजा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे भी अपन जानते हैं शंख बजाने के लिए कला चाहिए और ताकत भी चाहिए भाई फूंक मारने की, ठीक है। यहाँ शंख जो है हर क्यों निबाजे शंख, ठीक है। तो ये शंख वैसे होता क्या है? शंख एक समुद्री जीव का खोल होता है, समुद्री जीव का खोल होता है। तो देखो एक जंतु का कवच है जिसे खोल कहा जाता है, समुद्र में पैदा होता है, इसकी आवाज बड़ी गंभीर होती है और इसको बजाने वाले आदमी भी गंभीर चाहिए, काचे पोचे हूं नहीं बजे, ठीक है, हवा चाहिए फुल दबाव फुल डालना पड़ता है। तो यानी कि शंख बजाने की भी प्रैक्टिस होना तभी शंख बजता है, नहीं तो इंसल्ट करा दे शंख, ठीक है। चलिए, गंभीर होती है और बहुत दूर तक जाती है और आवाज गूंजती है शंख की, आप लोगों ने सुना है। इस वाद्य यंत्र को अक्सर मंदिरों में प्रातःकाल और सायंकाल आरती के समय बजाया जाता है। हमारे पास में भी एक अंकल जी रहते हैं यहाँ पे पीछे की तरफ है, भंवर सिंह जी चौधरी, वो आ, मतलब सुबह शाम बजाते हैं तो आवाज आती है, पता चल जाता है कि हाँ भंवर जी बजा रहे हैं क्या शंख, ठीक है ना। तो मतलब एक अलग ही ध्वनि आती है, एक अलग ही आभास होता है उससे। फिर देखो मोरचंग, यहाँ पे इंपॉर्टेंट लगाओ क्योंकि ये बहुत पूछा जाता है। मोरचंग, इसे मुखचंग या मुंहचंग भी बोलते हैं और इसी चीज से याद रखना है क्योंकि मोरचंग नाम ऐसा है कि दिमाग में कभी कभी ऐसा आ जाता है कि ये तत्वाद्य यंत्र होगा, लेकिन यह आता किसमें, सुशिर में, इसीलिए ध्यान रखना मुखचंग या मुंहचंग भी इसे कहा जाता है। यानी मुख का प्रयोग होगा तो यहाँ तो है कौन कहते हैं मतलब मुंडे उतार बजाओ तत्वाद्य यंत्र में, यहाँ तो हो नहीं सके, मतलब थे करोगे मुख से बजाना है तो यानी कि कहीं ना कहीं फूक का प्रयोग तो करना पड़ेगा। तो सुशिर वाद्य यंत्र है, कैसा है, सुशिर वाद्य यंत्र है, मोरचंग मुखचंग। ज्यादातर प्रश्न वाद्य यंत्र में इस चीज पे जोर देना, मैं डिटेल तो बता रहा हूं आप लोगों को, लेकिन जोर इस चीज पे देना है कि कौन सा वाद्य यंत्र किस श्रेणी में जाता है। आप देखोगे ना प्रश्न यही बनेगा, कौन सा वाद्य यंत्र किस श्रेणी में जाता है, ठीक है। इस वाद्य यंत्र को होठों पर रखकर बजाया जाता है, क्या कहते हैं, मोरचंग, मुखचंग या मुहचंग। ले स्क्रीनशॉट और टाइम दियो, ठीक है। पीडीएफ के भरोसे नहीं रहना है क्योंकि पीडीएफ देनी हमने बंद कर दी है। चलो ओ नेक्स्ट, ये ये जो दिख रहा है ना ये मोरचंग है, ठीक है। ये सिंगा तीर का निशान है, उसको ध्यान रखना, सामने वाला नहीं है, ठीक है। ये अब सिंगा, सिंगा जो है स्पेशल दिख रहा है तो सिंग से बना होता है। ये वाद्य यंत्र बलदार सिंह का बना होता है, ठीक है, पशु के सिंग का बना होता है। इसको प्राय साधु भगवान का स्मरण करने के बाद बजाया करते हैं। इसे युद्ध के समय बजाया जाता था, इसलिए इसे रणसिंगा भी कहा जाता है। रणसिंगा, रण यानी युद्ध, और रण के समय बजाने के कारण रणसिंगा भी इसे कहा जाता है। अब ये वाद्य यंत्र जो है बहुत कम देखने को मिलते हैं बाकी जगह, ठीक है। आप सोचो कि आम कहीं भी जो है आम जगह देखने को मिल जाए, नहीं मिलते। जैसे सिंगा, सिंगी वगैरह, सिंगी भी होता है, ठीक है, तो ये सिंगा सिंगी वगैरह बहुत कम देखने मिलते हैं। शंख और ये तो देखने को मिल भी जाते हैं, ठीक है। फिर आओ आगे, तुरही। देखो तुरही में क्या है, ये वाद्य यंत्र चिलम की आकृति का होता है। चिलम देखियो, ठीक है, चिलम पियानी, चिलम तेरे लाखों इलम, एक गीत भी है चिलम चक्री, ठीक है। तो चिलम जो, ये चिलम के आकार का होता है, और प्रश्न बना इसी लैंग्वेज से, ठीक है, इसी लैंग्वेज से एक बार प्रश्न बना था कि निम्न में से कौन सा, निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र चिलम के आकार का होता है, जिसकी आकृति कैसी होती है, चिलम के समान होती है। तो ये ध्यान में रखना है आपके, किस कौन सा है, चिलम, ऐसे याद रखना, तू ही पी चिलम, ठीक है, ऐसे याद रह जाएगा ना, तू ही पी चिलम यानी कि तुरही और चिलम, बस होगा काम, काम होगा ना। इसे मध्यकाल से युद्ध का वाद्य यंत्र माना जाता है, यानी युद्ध में देखो ये इस तरीके के अपन ने बहुत देखे हैं इसमें, किसमें, सीरियलों में, पिक्चरों में इस तरीके का होता नहीं हो, बजा दिया करे, ठीक है। चलिए करना, यह वाद्य यंत्र तुरही से मिलता जुलता है, लेकिन ये थोड़ा सीधा हो गया। देखो करना मिलता जुलता किससे है, तुरही से मिलता जुलता है, तथा चिलम की शक्ल का होता है ये भी, ठीक है, इसमें भी ध्यान रखना। प्राचीन काल में इसे राज दरबार में बजाया जाता था। क्या नाम है इसका, करना, लेकिन थोड़ा जो है ये सीधा हो जाता है, ठीक है। आओ आगे, नागफणी। देखो इसमें दिख ही रहा है आपको, ये चित्र से समझ में आ जाएगा कि ये नागफणी इसका नाम क्यों होता है, सर्पिलाकार होती है इसकी आकृति, ठीक है। तो ये देखो, यह वाद्य यंत्र स्टील की पतली चादर की बनी होती है जो कि सर्पाकार आकृति का होता है, और सर्पाकार आकृति में होने के कारण इसे नागफणी कहते हैं। नागफणी साधुओं की मंडलियों का वाद्य यंत्र है और इसी कारण इसे धार्मिक वाद्य यंत्र या याचकों का वाद्य यंत्र भी कहते हैं। साधु ज्यादा बजाते हैं। तो यहाँ पे तो अपने आसपास तो कहीं देखने को नहीं मिलता, चित्र में देख लिया तो क्या हाँ ये नागफणी है, ठीक है, और चित्र देखे तो नहीं, लेकिन ये पूछा जा सकता है कि नागफणी कौन सी श्रेणी का वाद्य यंत्र है, ठीक। चलिए बांकिया, बांकिया क्या होता है, ये वाद्य यंत्र पीतल का बना होता है और वक्राकार होने के कारण इसे बांकिया कहा जाता है। कैसा है, वक्राकार है, इसीलिए बांकिया कहा जाता है। इस वाद्य यंत्र को शादी और मांगलिक अवसरों पर बजाया जाता है, यानी कि बांकियो तो थे देखियोड़ो है, बैंड बाजे वगैरह आते हैं ना, तो उनके पास में जो वो भोंपू होते हैं ना बजाने के, वो बांकिए होते हैं। क्या होते हैं, बांकिए, तो वो बांकिया होता है, ठीक है। फिर देखो आगे आओ भुंगल, ठीक है, ये क्या है, मेवाड़ का भवाई जाति का वाद्य यंत्र है। भवाई जाति का, यानी कि यहाँ पे ये कह सकते हो आप कि ये जो है मेवाड़ में विशेष रूप से बजाया जाता है। मुख्यतः खेल शुरू होने से पहले जनता को एकत्रित करने के लिए, ठीक है, जनता को इस, इसको बजाने से मतलब एक तरीके से वो यूं कह सकते थे ना, आप पहले घोषणा करने के लिए जब जाते थे तो ये बुंगल वगैरह ये लेकर जाते, तब इससे जो है पता चल जाता कि अब कुछ ना कुछ हो रहा है। ये बिगुल की आकृति का होता है तथा भेरी भी कहा जाता है, यानी कि रणभेरी जिसे कहते थे ना, क्या कहते थे? रणभेरी, वो रणभेरी भी इसे कह सकते हो। युद्ध में बजाएंगे तो रणभेरी कहलाएगा, यानी कि युद्ध के समय जो है ये वाद्य यंत्र बहुत ज्यादा काम में लिए जाते थे। ध्यान कहां देना है कि बुंगल कौन सा वाद्य यंत्र है, तो ये फूंक से बजाया जाता है तो सुशील वाद्य यंत्र है। ले स्क्रीनशॉट। चिलम तेरे लाखों इलम, वो एक मतलब यूं है कि चिलम के ऊपर बना हुआ बहुत जबरदस्त गीत है वो। देखो पुंगी, बीन या बीन, अब बहुत सारे इसके ऊपर तो अपने क्या कहते हैं मुहावरे बने हुए, भैंस के आगे बीन बजाना वगैरह, तो ये पुंगी होता है, इसका नाम क्या है? पुंगी। अब ये जो है स्पेशली सपेरे कालबेलियों का प्रमुख वाद्य यंत्र है, और यहाँ पे देख ही रहे हो सांप इससे जो है कंट्रोल में आ जाता है वगैरह, ये सब सिर्फ मतलब ये जो है मतलब एक तरीके से बनाने वाली बातें हैं, ठीक है, क्योंकि सांप के तो कान होते ही नहीं, वो तो सिर्फ वो मूवमेंट करती हुई चीज को फोकस करता है सांप। तो बीन देखना कभी भी ऐसा नहीं बजाएंगे, बीन सीधी सीधे खड़े होकर सांप के आगे नहीं बजाएंगे कि हाँ बस बजा रहे हैं, उसको मूवमेंट करेंगे। तो मूवमेंट करने से क्या है, सांप हमेशा मूवमेंट पे फोकस करता है, इसलिए क्या हाँ बीन बजा रहे हैं तो क्या सांप जो है नाचने लगेगा। <laughs> कभी बजाना मत सांप के आगे बीन, आजकल सांप भी रियो बड़ी बड़ा खाजी। ये देखो बोली, ये वाद्य यंत्र कठपुतलियों का खेल दिखाने वाले कलाकारों का प्रमुख वाद्य यंत्र होता है, सीधा ही याद करना है। और पेली, तो ये क्या है, ये वाद्य यंत्र मेवात वो मत्स्य क्षेत्र, मेवात के अंदर कौन सा क्षेत्र आएगा? अलवर भरतपुर आता है ना, अलवर और भरतपुर, और मत्स्य में करौली धौलपुर भी आ गए, तो यहां पे ज्यादा प्रचलित है। और ये वाद्य यंत्र बांसुरी नुमा होता है। क्या नाम है इसका? पेली, ठीक है। पावरी या पाविका, पावरी या पाविका राजस्थान के वागड़ क्षेत्र में, तो वागड़ क्षेत्र के अंदर कौन सा क्षेत्र आया? डूंगरपुर और बांसवाड़ा वाला क्षेत्र, यानी कि दक्षिणी राजस्थान, ठीक है। तो यहां पे वागड़ क्षेत्र में कथोड़ियों द्वारा और भीलों में प्रचलित एक जनजातीय वाद्य यंत्र है। महाराष्ट्र के आदिवासियों में इसी वाद्य यंत्र को तारपा के नाम से जाना जाता है। और महाराष्ट्र का जिक्र आया है, यानी कि कथोड़ी जो जनजाति है वो महाराष्ट्र से आके ही यहाँ पे बसाई गई थी कत्था एकत्रित करने के लिए, तो इसीलिए महाराष्ट्र से लिंक हुआ है। देखो वहां पे इसे क्या कहते थे? तारपा कहते थे, ठीक है। आगे बात समझ में ले भाई, स्क्रीनशॉट ले, पावरी या पाविका। और नेक्स्ट देखो, गुरालियो वाद्य यंत्र नाम क्या है? गुरालियो। इस वाद्य यंत्र को स्थानीय भाषा में घोड़ियू कहा जाता है। गुरालियो, घोड़ियू एक जैसे ही सुनने वाले शब्द है, तो घोड़ियू कहा जाता है। ये आदिवासी घुमक्कड़ जातियों द्वारा जो है लोकप्रिय, उनके अंदर लोकप्रिय वाद्य यंत्र है। अब इसमें क्या है कि स्टूडेंट सोचते हैं यार इतना कैसे याद होगा, तो इतना याद करना ही नहीं है, ये सिर्फ पढ़नी है चीजें कि हाँ ये ये चीज है। और क्योंकि कभी ऐसे कूट वाले प्रश्न आ जाए या वो आ जाए तो वो चीजें जो है अपने दिमाग में एक बार एक दो बार पढ़ी होती है तो क्लियर रहती है। बाकी प्रश्न वाद्य यंत्र में हमेशा एक ही पैटर्न फिक्स रहा है कि कौन से श्रेणी का है, इसलिए बार बार कह रहा हूं क्योंकि आप लोग देखना पीवाईक्यूज देखना, पिछले सालों के प्रश्न देखना, उनमें ज्यादातर आप लोगों को आइडिया आ जाता है कि ये कौन से वाद्य यंत्र। फिर बांसुरी, बांसुरी तो बताने का काम ही नहीं, अपने कृष्ण कन्हैया सभी ने देखे हुए हैं। इसको शास्त्रीय वादन और लोक कलाकार बजाते हैं, ठीक है। और मुरला या मुरली पुंगी का ही परिष्कृत रूप है। देखो बांसुरी और मुरली में भी अंतर है, पुंगी का ही परिष्कृत रूप है, इसे तुम्बी से बजाया जाता है, इसे बजाने के लिए लगातार फूंका जाता है, इस क्रिया को नकसासी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? यदि भाई साहब ये प्रश्न बन गया ना, नक्सासी निम्न में से क्या है, फिर ये आ गई लैंग्वेज। तो सिर्फ ये क्लास जो देख रहे हैं शायद वही कर पाएंगे, क्योंकि यह आम तरीके से पढ़ने वाले, पढ़ने में आने वाली चीज नहीं है। तो लगा देना इंपॉर्टेंट। फिर आओ तारपी। तारपी मुख्यतः कथोड़ी जाति का वाद्य यंत्र है। ये वाद्य यंत्र पावरी की श्रेणी में ही आता है। अभी अपन ने तारपा वहां पे पढ़ा है पीछे, पीछे वाली स्लाइड में, तो ये वही चीज है, ठीक है। कानी, इस वाद्य यंत्र को चारवाहों द्वारा, चारवाहे कौन होते हैं? जो, अ, पशुओं को चराने जाते हैं, ठीक है, तो चारवाहों द्वारा उनका वाद्य यंत्र है। और ये वाद्य यंत्र आकार प्रकार में नड़ से छोटा होता है। दक्षिणी राजस्थान के आदिवासियों में यह ज्यादा प्रचलित है। अब जो मुख्य वाद्य यंत्र तो इसमें सुशील वाला रह गया, वो है अलगोजा, ठीक है, अलगोजा। और प्रश्न अलगोजे से बहुत बनता है क्योंकि वो राजकीय वाद्य यंत्र है। तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं आपको अलगोजा बताता हूं। अलगोजा ये यहां पे, ठीक है, एक स्लाइड आगे आ गई, अलगोजा, ठीक है, यहां पे लगाना मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट इसलिए लगाना है क्योंकि अलगोजा जो है ना अपना राज्य वाद्य यंत्र है। कौन सा है? राज्य वाद्य यंत्र। कभी पूछ ले कि ये प्रतीक चिन्ह के अंदर भी आता है, ठीक है, अपने राज्य जो प्रतीक चिन्ह पढ़ते हैं ना उसके अंदर ये आता है राजकीय वाद्य यंत्र। ये एक तरीके से दो बांसुरियों से जुड़ा हुआ जैसा दिखता है, देखोगे तो देखो दो बांसुरी दिखती है इसके अंदर, ठीक है। सिंध प्रदेश में अलगोजा को बीन कहा जाता है, बीन के जैसा ही होता है, लेकिन इसके स्पेशल दो, दो बांसुरी इसकी पहचान होती है। इनमें दो बांसुरियों को जोड़े में बनाया जाता है। और रामनाथ चौधरी जयपुर के जो निवासी थे, इस वाद्य यंत्र के प्रमुख कलाकार हैं। लगाओ इंपॉर्टेंट, रामनाथ चौधरी जी से सवाल बन चुका है, लगाओ इंपॉर्टेंट, ठीक है। यह एक उत्सव वाद्य यंत्र है, राजस्थान का राज्य वाद्य यंत्र भी यही है। ज्यादातर आप देखोगे तो जैसे कि अपने जो शादी ब्याह या कोई कार्यक्रम होते हैं ना, तो वहां पे या तो सहनाई वाले बैठेंगे, ठीक है, या फिर अलगोजा वादक बैठेंगे। तो ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, अलगोजा आप लोगों को याद रखना है सुशिर वाद्य यंत्र के अंदर। फिर देखो नड, राजस्थान के पश्चिमी रेगिस्तान क्षेत्र में चरवाहों एवं भोपों का प्रमुख जो है कगोर लकड़ी से बना वाद्य यंत्र नड कहलाता है। जैसलमेर में करना भील नड का बहुत ज्यादा जो है अच्छा जो इनका कलाकार था। और नड जो है एक लंबा वाद्य यंत्र आता है, करना बहुत तगड़ा जो है करना भील था, करना भील बहुत तगड़ा नड वादक था और बहुत जबरदस्त ये आदमी खुद बलिष्ठ था, ये खूबी, ठीक है। इनकी जो है ये बताया जाता है कि इनकी मृत्यु विवादास्पद तरीके से हुई थी। चलो इसके भी पीछे कभी स्टोरी आपको बताएंगे। सतारा, अलगोजा, सहनाई और बांसुरी का समन्वित रूप, ठीक है, ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट लगाना बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। सितार अलग है, सतारा अलग है, ठीक है, ये आ जाएगा इसमें सुशिर वाद्य यंत्र के अंदर। देखो अलगोजा, सहनाई और बांसुरी, बांसुरी का समन्वित रूप है। जैसलमेर के भाट तथा मरु प्रदेश के चरवाहों का ये प्रमुख वाद्य यंत्र है, पश्चिमी राजस्थान में ज्यादा बजाया जाता है। फिर सुरनई, लंगा तथा डोली यानी कि ढोल बजाने वाले जो होते हैं उनके द्वारा बजाया जाने वाला, मांगलिक अवसर पर बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र, यह वाद्य यंत्र सहनाई से मिलता जुलता वाद्य यंत्र है। यानी कि सहनाई भी तो क्या है, सहनाई भी सुशील वाद्य यंत्र है। और सुरनई ये सहनाई के जैसा ही दिखता है, ये भी कैसा है, ये भी आप लोगों के सुशील वाद्य यंत्र है। लीजिए स्क्रीनशॉट लीजिए। अब आप लोगों को मैं करवा देता हूं अवनद्ध वाद्य यंत्र, ठीक है। दो तरीके के इसमें कवर कर लेंगे क्योंकि अभी अपनी 20 मिनट की क्लास हुई है, 10 मिनट में और ये भी पढ़ लेते हैं। तो ज्यादा यहाँ पे वाद्य यंत्रों में लोड तो लेने की आवश्यकता है ही नहीं, सिर्फ आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि कौन सा किस श्रेणी में जा रहा है और जो एक्स्ट्रा डिटेल मिल रही है उसी बढ़िया तरीके से नोट डाउन कर लेना। चलो भाई, अवनद्ध वाद्य यंत्र। अवनद्ध किसे कहेंगे? जो किसी तरीके से मढ़ा हुआ है और चमड़े से मढ़ा जाता है, जानवरों के चमड़े से मढ़ा जाता है कहीं ना कहीं। अब धातु पे मढ़ ले, चाहे लकड़ी के किसी उस पे मढ़ ले, और उसमें फिर जो है इसमें ढोल, ढोलक, डफ वगैरह ये सारे इसके अंदर आएंगे, ठीक है। तो देखो ऐसे वाद्य यंत्र जो लकड़ी या किसी धातु के बने होते हैं, जो गोलाकार या अर्ध गोलाकार घेरे पर पशुओं की खाल या चमड़े मढ़कर बनाया जाता है, उसे अवनद्ध वाद्य यंत्र या ताल वाद्य यंत्र भी कहते हैं। ताल यानी कि ताल ठोकनी पड़ती है ढोलक पे, ढो, आप देखोगे ढोल पे जो है उन पे ताल ठोकनी पड़ती है तब ये बजते हैं, तो इसे ताल वाद्य यंत्र भी कहते हैं। सबसे पहले देखो गड़गड़ाटी, यानी कि देखो आवाज आएगी गड़गड़ाहट, ठीक है, इसलिए ध्यान रखना है गड़गड़ाटी।
तो ये एक लोक वाद्य यंत्र वाद्य यंत्र है जिसमें मिट्टी के खोल वाली छोटी ढोलक, मिट्टी का कटोरा चमड़े की झिल्ली से मढ़ा हुआ होता है। ये वाद्य यंत्र हाड़ौती अंचल में प्रसिद्ध है। कहां कहां है? गड़गड़ाती अपने हाड़ौती का प्रसिद्ध वाद्य यंत्र है ताल वाद्य यंत्र, तथा मांगलिक अवसर पर इस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। ज्यादातर अवनद्ध वाद्य यंत्र जो है आप लोगों को हर तरीके के संगीत कार्यक्रम में देखने को मिलेंगे, चाहे कैसी भी परफॉर्मेंस हो आपको ये अवनद्ध वाद्य यंत्र देखने को मिलेंगे। आजकल इसकी जगह, चमड़े की जगह आजकल जो लेटेस्ट बनने लगे आधुनिक वाद्य यंत्र, वो उनके अंदर प्लास्टिक का काम होने लग गया है, ताकि प्लास्टिक क्या फिर पशुओं की खाल वगैरह वो काम में कम ली जाती है और प्लास्टिक वाला ज्यादा यूज हो रहा है आजकल। ठीक है, लीजिए स्क्रीनशॉट। तो आगे बढ़ते हैं साथियों। कल की क्लास भी आप लोगों को पता है चलती चलती ब्रेक हो गई थी और करप्ट हो गई थी, इस कारण जो है रीशूट करनी पड़ी। तो ये चीज कई बार हो जाती है, टेक्निकल चीजें हैं, इसीलिए आपको कहा जाता है कि स्क्रीनशॉट साथ साथ लिया करें और क्लास देख के ही नोट्स बनाएं, वो सबसे बेस्ट पैटर्न है। चलो आगे बढ़ते हैं अपने वाद्य यंत्रों के अंदर। देखो नटों की ढोलक। अब नट जाति का जो ज्यादातर काम देखा जाए तो खेल, कला प्रदर्शन ये सब रहा है, और इस प्रदर्शन में जो ढोलक काम में ली जाती है उसे स्पेशली नटों की ढोलक कह दिया जाता है। तो राजस्थान में नट जाति द्वारा खेल तमाशे दिखाते वक्त इस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, नटों की ढोलक। ठीक है, याद रखना। और मांदल, मांदल क्या होता है? देखो मिट्टी की बनी होती है। मांदल क्या होती है? सामान्यतः मिट्टी की बनी होती है, मृदंग या पखावज जैसी दिखती है, मृदंग या पखावज जैसी दिखती है, और पखावज की तरह ही इसकी भी जो है डोटी में लकड़ी कसी जाती है। ठीक है, और मांदल के ऊपर हिरण या बकरे की खाल मड़ी होती है। इस वाद्य यंत्र को शिव पार्वती का प्रतीक माना जाता है, यानी शिव पार्वती से रिलेटेड माना जाता है। किसको? मांदल को। और मांदल भी मुख्यतया दो प्रकार की होती है, दो तरह की मांदल होती है। देखो मिट्टी का बनी होती है, ये ध्यान रखना स्पेशल, इसीलिए एक चीज आएगी यहां से, मिट्टी से बनी होती है इसलिए ध्यान रखना। मोलेला की बहुत प्रसिद्ध है, कहा? मोलेला राजसमंद, मोलेला राजसमंद की प्रसिद्ध है। देखो भीलों की मांदल, ये ये जो है स्पेशल भील और गरासिया जनजाति से रिलेटेड रहा है। भीलों की मांदल गरासिया से संबंधित, तो इसे क्या कह दिया जाता है? भीलों की मांदल। एक और आती है रावलों की मांदल, तो ये रावलों से संबंधित रहा है, रावलों से संबंधित, इसलिए इसे रावलों की मांदल कह दिया जाता है। ठीक है, तो ये चीजें ध्यान में रखनी है आप लोगों को मांदल के अंदर। वैसे मांदल में ये मोलेला राजसमंद ध्यान में रख लेना, और ये स्पेशली इसमें प्रश्न यही पूछे जाते हैं कि कौन सा वाद्य यंत्र किस श्रेणी में आ रहा है। मैं बार बार कह रहा हूं, यानी कि आप लोग देखें कि प्रश्न वास्तव में बनते कैसे हैं। यदि वाद्य यंत्र से कहीं प्रश्न बनता है तो यही बनते हैं ज्यादातर कि हाँ कौन सा वाद्य यंत्र कौन सी श्रेणी के अंतर्गत आ जाता है। चलिए लीजिए स्क्रीनशॉट, फिर बढ़ते हैं अपन आगे। ले लो भैया, ठीक है, चलिए।
ढोलक, ढोलक में क्या है देखो, ढोलक को नागरची, सांस्ती, कंजर, डाटी, मीरासी, कव्वाल, भवाई, रामलीला वाले, बैरागी साधु आदि बजाते हैं। यानी ढोलक जो है संगीत में मुख्य भूमिका निभाती है, तो ये बजाते हैं इनको। कठपुतली नट भी ढोलक का उपयोग करते हैं और भारत में नीमच और अलीगढ़ की ढोलक बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है। फिर आते हैं ढोल। ढोल एक तरह का अपने नृत्य भी है, लोक नृत्य अपन ने पढ़ा है। यह मांगलिक वाद्य यंत्र है। राजस्थान में ढोल को बारह प्रकार से बजाया जाता है। बोलो भाई, कई बार कह दिया करें लोग कह नासिक बजा, यूं बजा, वो बजा, तो ये इस तरीके से ध्यान में रखना है। डेरू, ये गोगा जी का प्रमुख वाद्य यंत्र है और ये डमरू जैसा होता है, लेकिन डमरू से थोड़ा बड़ा होता है, इसे कहा जाता है डेरू, ठीक है। और फिर देखो ढाक, ये वाद्य यंत्र कोटा, टोंक, झालावाड़ में प्रचलित है। इसे गुर्जर जाति के लोग बगड़ावत गाथा गीतों के में ढाक का वादन मुख्य रूप से होता है, ठीक है। चलिए डमरू, संसार का सबसे प्राचीन, अब डमरू किन्ना पाड़ा, महादेव जी के पाड़े हो गए नहीं, तो महादेव जी शिव जी के पास में था। सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है, यह भगवान शिव का वाद्य यंत्र है। अधिकतर मदारी लोग बजाते हैं और इसका छोटा रूप डुगडुगी भी कहलाता है। डुगडुगी लेकर मदारी आया ऐसे भी कहते हैं, ठीक है। डमरू लेकर मदारी आया, इस तरह के मदारी के खेल अब तो बहुत कम देखने को मिलते ही नहीं है लगभग। और फिर आओ ताशा, यह एक मांगलिक पर्व पर बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र है और ये आकार में अर्ध गोलाकार होता है। और एक चीज और ध्यान रखना, ताशा जो है मुहर्रम में भी बजाया जाता है, ठीक है। मुहर्रम में ताशा बजाने का आप लोगों को विशेष रूप से ध्यान रखना है, ठीक है। लीजिए स्क्रीनशॉट। फिर देखो अवनत वाद्य यंत्र भी आज पूरे हो जाएंगे। फिर आओ कुंडी, तो इस वाद्य यंत्र को एक प्यालेनुमा मिट्टी के बर्तन के ऊपर, क्योंकि कुंडी किसे कहते हैं उसी को ही कहते हैं, खाल मटकर बनाया जाता है और सिरोही क्षेत्र में जोगियों द्वारा ये ज्यादा बजाया जाता है, ठीक है। चलिए नौबत, नौबत जो है ये वाद्य यंत्र जोड़े में होते हैं। अब नौबत ज्यादातर मंदिरों में होते हैं। अब मैंने बताया था ना रामदेव जी के जो आरती है उसके अंदर रामदेव जी के भजन में भी इस शब्द का बहुत बार प्रयोग होता है। तो देखो जोड़े में होते हैं, जो छोटा होता है उसे मादा तथा बड़ा होता है उसे नर कहा जाता है। इसे प्राय सहनाई के साथ बजाया जाता है। इसे मंदिरों में व मांगलिक अवसरों पर बजाया जाता है। क्या चीज? नौबत। टामक, दमामा, बम, दौसा या बम, ठीक है, राजस्थान प्रदेश का सबसे बड़ा वाद्य यंत्र है। लगाओ इंपॉर्टेंट, बम की आवाज आती है इसलिए बम भी कह दिया जाता है। जो नगाड़े का ही बड़ा रूप है और प्राचीन काल में रणघोष करने के काम आता था। बहुत जोर जोर से बजाते ना अपन देखते हैं उसमें सीरियलों में, जोर जोर से सुनो सुनो सुनो, वो वाला, ये वो वाला है, ठीक है।
इसे घोड़े पर दोनों तरफ लटकाकर बजाया जाता है। वर्तमान में इसका वादन अलवर, भरतपुर, सवाई माधोपुर क्षेत्रों में बसंत पंचमी के दिन किया जाता है। ठीक है, चलिए फिर आगे आपके नगाड़ा। अब नगाड़े से ही अपने यहाँ पे पढ़ा है आगे कि, कि ये जो है नगाड़े का ही बड़ा रूप है और ये नगाड़ा पढ़ लेते हैं। इसे नकाड़ा, नगारा या नक्कारा भी कहा जाता है। ये भी जो है अपने ढोली जाति का प्रमुख वाद्य यंत्र है और भैरूजी और माताजी के मंदिरों में इस वाद्य यंत्र का वादन होता है। नाथ द्वारा का नगाड़ा बड़ा नामी होता है और प्राचीन काल में राजशाही और गौरव का प्रतीक माना जाता है। पुष्कर के रामकिशन सोलंकी लगाना मोस्ट इंपोर्टेंट, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। पुष्कर के रामकिशन सोलंकी प्रसिद्ध नगारची यानी कि नगारा बजाने बजाने वाले, और जो कुचामनी ख्याल में कई वर्षों से इसको बजा रहे हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कौन? रामकिशन जी। ठीक है, नगारा। और अकबर जो था ना, अकबर भी नगाड़ा बजाने का बहुत शौकीन था। तो चलिए लीजिए स्क्रीनशॉट। चलिए इसी के साथ अपनी जो है वाद्य यंत्र की दूसरी क्लास भी पूरी हुई। तो इसमें जो है देखो, इसमें बहुत सारे जो है चीजें देखने को मिलती है, कला संस्कृति वगैरह देखने को मिलता है। तो वाद्य यंत्र जो है, वाद्य यंत्र कोई यंत्र है तो कोई ना कोई तो बजाएगा। तो कई समाज के लोग, कई जो है जो वाद्य यंत्र या संगीत से प्रेम रखते हैं वो भी बजाते हैं इसमें। तो इसमें बहुत सारी चीजें सीखने को मिलती है अपने को, और अपने को इसको चीज को ग्रहण करना चाहिए और सीखते हुए आगे बढ़ना चाहिए। चलिए साथियों, आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में अगले वीडियो में। तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।